How to do time preparation for time management for preparation. Yeah, that doesn't matter, recording चालू रहने वो तो एडिटिंग में निकाल दे।
Record.
शोभित, मुझे ये बताइए, how to do time management for preparation.
So जब हम लोग IMUCET का प्रिपरेशन कर रहे हैं, जब स्टूडेंट IMUCET का प्रिपरेशन कर रहे हैं, can I take this? Yeah. So जब स्टूडेंट IMUCET का प्रिपरेशन कर रहा है, उसमें डेली बेसिस पे जो Time management है वो डिफरेंट होता है। तो आपको कैसे करना है कि लाइक अगर आप क्लास अटेंड कर रहे हो तो आपको 2-3 चीज़ों पे सबसे ज़्यादा फोकस करना है। एक, आपका होमवर्क ऑन टाइम कंप्लीट होना चाहिए। दूसरी चीज़, आपका रिवीजन ऑन टाइम होना चाहिए, क्योंकि एग्जाम में 11th और 12th का पूरा सिलेबस आ रहा है, बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं और वो सारी की सारी चीज़ें आपको दिमाग में एक साथ में रिटेन करनी है। एग्जाम बहुत ईजी आता है, लेकिन बच्चे मार्क्स ख़राब इसलिए करते हैं क्योंकि उनके पास वो कैपेबिलिटी नहीं कि वो 2 साल का फॉर्मूला भी एक साथ याद करके जाए। और आजकल एक ये ट्रेंड चल गया है कि अरे मैं चीज़ों को मेमोराइज नहीं करता, मैं वहीं पे डिराइव करता हूँ। तो actually this is not the test cricket, this is the 2020 match. आप वहाँ पे जा रहे हो, आपके पास 1 मिनट से भी कम का टाइम है। तो सीधी सी बात है कि अगर आपको फॉर्मूला पता है तो क्वेश्चन होगा, नहीं पता है तो नहीं होगा। तो obviously practice is important, that is why I am saying कि आप होमवर्क पे फोकस करो। तो जब आप पूरे दिन पढ़ लेते हो, सपोज आपने क्लास किया, 3-4 घंटे का क्लास किया, तो उस क्लास को रिवाइज करने के लिए मैक्सिमम 1 घंटे का टाइम या 2 घंटे का टाइम चाहिए होता है। होमवर्क करने के लिए 1 या 2 घंटे का टाइम चाहिए होता है, डिपेंड करता है कि आप कितना प्रैक्टिस करना चाहते हो। बट मेरा सजेशन है कि रिवीजन मस्ट रखो, क्योंकि वोकैबुलरी अगर आपको आती है सपोज, तो 40 क्वेश्चन आपके 10 मिनट में ही खत्म हो जाएंगे इंग्लिश वाले। अगर आपको मैथ के फॉर्मूले पता है, फिजिक्स के फॉर्मूले पता है, तो वो जो 50 क्वेश्चन है उसको करने में आपको 50 मिनट भी नहीं लगेगा, वो आप 30 मिनट में ही कर लोगे। लेकिन नहीं पता है तो आपको उतना ही ज़्यादा टाइम लगने वाला है। तो 3 चीज़ें हैं जिनके ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस करना है। एक, आप जैसे ही आते हो घर पे तो उसको रिवाइज करो। दूसरी बात, होमवर्क ऑन टाइम कंप्लीट करो। और तीसरी चीज़, formula book, proper formula book बनाओ अलग अलग सब्जेक्ट का, और उसको रिवाइज करने के अलग अलग दिन बना लो। लाइक डे 1 पे मैथ्स कर रहे हैं तो डे 2 पे फिजिक्स कर रहे हैं, then day 3 पे इंग्लिश कर रहे हैं, and then we are repeating the same cycle. और संडे को जाकर के हम पूरा का पूरा एक साथ रिवाइज कर रहे हैं। तो अगर आप फॉर्मूला बुक बना करके रिवाइज करोगे, जितना ज़्यादा प्लान करके चलोगे उतना आसान रहेगा एग्जाम में एंड टाइम पे।
Very nice, thank you. How to do time management during exams.
During examination क्या होता है, बच्चे बहुत जल्दी पैनिक करते हैं। मतलब मैंने भी अपने टाइम में और इवन आपने भी अपने टाइम में किया होगा। <laughs> सो होता क्या है कि जब आपका एग्जाम है तो आपके ऊपर प्रेशर है बहुत ज़्यादा, बहुत सारी चीज़ें हैं। सो मैं सजेस्ट करता हूँ कि एक पूरा प्रॉपर Time management का प्लान पहले से बना लो। इवन मैं हर बार अपने चैनल पे डालता भी हूँ कि Time management का प्लान क्या होना चाहिए। सो अगर आप IMUCET का एग्जाम लिखने जा रहे हो तो मैं सजेस्ट ये करता हूँ कि आपके पास 3 घंटे हैं, मतलब कि 180 मिनट्स।
एंड उस 3 घंटे में आपको 200 क्वेश्चन ट्राई करने हैं, अटेम्प्ट करने हैं। तो पहले तो ये सोच लो कि आपको कौन सी रेंज में रहना है। लाइक अगर आप 100 भी क्रॉस कर जाते हो, 100 क्वेश्चन आपके सही है, तो आपको एक डिसेंट रैंक मिलने वाला है। अगर आप 120 क्लियर कर जाते हो तो आप पहले ये देख लो कि आपको कितने क्वेश्चन करने हैं, क्योंकि उसके हिसाब से आपका टाइम कम या ज़्यादा हो सकता है। अगर आप 200 क्वेश्चन के हिसाब से टाइम देखोगे तो आपको 1 मिनट से कम मिल रहा है, लेकिन अगर आप ऐसे बोलोगे कि नहीं मुझे तो 120 क्वेश्चन करने हैं, टाइम 180 है और आपको करेक्ट करने हैं 120, तो आपके पास अब टाइम बढ़ गया है 1 मिनट से ज़्यादा, मतलब एक क्वेश्चन के लिए 1.5 मिनट है आपके पास। Now what you have to do, you have to search the questions, क्योंकि पेपर में वो इजी क्वेश्चन कहीं कहीं पे छुपे हुए हैं और हम क्या करते हैं, डिफिकल्ट क्वेश्चन में अपना टाइम बर्बाद कर देते हैं, जिसकी वजह से इजी मिस हो जाता है। और एग्जाम में ये मैटर नहीं कर रहा है, कोई रैंक ये देख करके नहीं देता है कि इसने सबसे डिफिकल्ट वाला क्वेश्चन किया था। वहां पे रैंक कैसे मिल रही है कि किसने ज्यादा क्वेश्चन किए थे। तो आपको क्या करना है कि आपको सबसे पहले तो ये देखना है कि कहाँ पे हमें ईजी क्वेश्चन मिल रहे हैं। वैसे तो पेपर मैक्सिमम पेपर इजी ही रहता है, बट मैं सजेस्ट करता हूँ कि आप पहले इंग्लिश से जाओ, क्योंकि इंग्लिश में क्या है कि इंग्लिश में वोकैबुलरी होती है। आउट ऑफ 40 क्वेश्चन 25 तो वोकैबुलरी से ही आते हैं। तो या तो वो क्वेश्चन आपको आते हैं या फिर वो नहीं आते। अगर वो 40 क्वेश्चन है तो एक क्वेश्चन करने में आपको 5 से 10 सेकंड का टाइम लग रहा है। आपने वर्ड देखा, आपको उसका मीनिंग पता है, एंटोनिम या सिनोनिम पता है या नहीं पता है, मैक्सिमम 5 to 10 seconds. तो अगर आप 10 सेकंड भी एक क्वेश्चन पे लगाते हो तो 40 क्वेश्चन करने के लिए आपको 400 सेकंड्स चाहिए, मतलब 6 से 7 मिनट का टाइम। 7 मिनट में आपने 40 क्वेश्चन खत्म कर दिए। सपोज आप अच्छी तरीके से इंग्लिश प्रिपेयर करके गए थे, तो आप सोच के देखो कि पहले 7 मिनट में, 7 मिनट्स में आपको 25 क्वेश्चन तो सही मिलने वाले हैं। और ये उस मोमेंट पे आपका कॉन्फिडेंस भी बिल्डअप करेगा, क्योंकि अगर आपके क्वेश्चन गलत होते हैं या नहीं आते हैं तो आपका कॉन्फिडेंस डाउन जाता है, और आता है तो जल्दी जल्दी अप भी होता है। तो 7 मिनट में अगर 25 क्वेश्चन हो गए, आपको 120 तक जाना था, 25 आपने कर लिया। Now you can go for physics और मैथ्स, जो भी आपका फेवरेट हो, जो आपको ज़्यादा अच्छी तरीके से आता हो। मैं सजेस्ट करता हूँ फिजिक्स में जाओ, क्योंकि फिजिक्स में कैलकुलेशन ज़्यादा नहीं होती है, एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन होते हैं या formula based, definition based question होते हैं। Go for physics. तो क्या होगा कि आउट ऑफ 50 क्वेश्चन अगर आप 30 सेकंड भी एक क्वेश्चन को दे रहे हो, क्योंकि वो सीधा सीधा कभी कभी ऐसा भी आ जाता है कि rate of change of momentum is what, बिल्कुल डेफिनेशन बेस्ड, तो you just have to type it is force. तो ऐसे क्वेश्चन भी होंगे वहां पे। तो वो क्वेश्चन करने के लिए आपको मैक्सिमम 30 सेकंड लगने वाला है। तो अगर आप 50 क्वेश्चन करते हो तो आपको 25 मिनट से ज्यादा का टाइम नहीं लगेगा। मतलब वो 7 मिनट्स प्लस these 25 minutes, मतलब आधे घंटे के अंदर विद इन 32 मिनट आपने कम से कम 50 कर लिए। अभी आपके पास 2.5 घंटे का टाइम बचा हुआ है। Now you can go for chemistry और मैथमेटिक्स, जो भी आपको अच्छा लग रहा है। अगर केमिस्ट्री अच्छा लग रहा है, गो फॉर those 20 question, आपको 10 मिनट का ही टाइम लगेगा। Otherwise go for mathematics. तो होगा क्या कि क्विक आप देखते जा रहे हो, जो ईजी है उनको टिक करते जा रहे हैं, जो डिफिकल्ट है उनको हम बाद में देखेंगे, जो मॉडरेट भी है उनको हम बाद में देखेंगे। हम बस एक कर्सर देखते जा रहे हैं कि फिजिक्स देख लिया 25 मिनट में, वो भी ईजी थे जो एकदम फॉर्मूला बेस्ड थे, फटाफट खत्म कर दिए। ऐसे मैथ्स देख लिया जो बिल्कुल सीधे फॉर्मूला बेस्ड थे उनको खत्म कर दिया। तो आप पहला 1 घंटे का टाइम जब निकालोगे तो एप्टीट्यूड छोड़ करके 1 घंटे में बाकी सारी चीज़ें आपने देख ली हैं और 1 घंटे में कम से कम 60-70 क्वेश्चन आपने कर लिए। अभी 2 घंटे का टाइम बचा है। नाउ आपको ये पता चल गया है कि इनमें से कौन सा वाला पेपर इजी है, कौन सा वाला पेपर डिफिकल्ट है। अब आप एप्टीट्यूड पे भी जा सकते हो, तो नेक्स्ट 20 मिनट्स आप या 10 मिनट्स आप एप्टीट्यूड पे लगाओगे तो होगा क्या कि आप ऐसे ही 70-80 क्वेश्चन खत्म कर लोगे। और उसके बाद ये भी पता है कि सपोज मैथमेटिक्स डिफिकल्ट आया है, मतलब अब मुझे उसके क्वेश्चन नहीं देखने हैं, मैं फिजिक्स और केमिस्ट्री पे ज़्यादा फोकस करूंगा, या फिजिक्स डिफिकल्ट आया तो मैं मैथमेटिक्स पे, तो आपको पता है कि किस पे जाकर के हम प्रैक्टिस या कैलकुलेशन करें तो मोर नंबर ऑफ क्वेश्चन हम सॉल्व कर सकते हैं। तो अभी भी आपके पास क्या होगा कि 1.5 घंटे का टाइम बचा होगा और आप आराम से पेपर कंप्लीट कर सकते हो। वैसे इसको और एलैबोरेटेड फॉर्म में मैं एकदम एग्जाम के पहले भी बनाता हूँ, बट ये एक बेसिक आइडिया है और ये चीज़ हमें अभी से विजुअलाइज करनी चाहिए, क्योंकि जैसे मैंने अभी आपको बता दिया, आपने सुना, हो सकता है आपको लगे कि हाँ ये अच्छी चीज़ है, लेकिन अगर हम इस पर ध्यान नहीं देंगे तो हम एग्जाम तक भूल जाएंगे। तो हमें उसको विजुअलाइज भी करना चाहिए डेली बेसिस पे। That is the time management for examination.
तो एग्जाम में मेरे ख्याल से मुझे ये समझ में आया कि स्टूडेंट को कभी भी ये एम नहीं करना चाहिए कि मुझे सारे क्वेश्चंस करने हैं।
Exactly,
He should be smart enough कि मुझे एक अच्छा स्कोर करना है, कौन सा मेरा वीक है उसमें मेरे को टाइम वेस्ट नहीं करना है।
yes.
अपने ईगो पे मत लो कि ये मेरे को करना ही करना है।
हाँ, और ये जनरल, अच्छा ये चीजें जब मैं बता भी देता हूँ ना, लोग उसके बाद भी ये चीजें कर रहे हो। जैसे मैं कई बार बच्चों को बताता हूँ, बट एग्जाम में जाते जाते बच्चे क्या करते हैं, इस सिचुएशन पे फिर से फंस जाते हैं और फिर बोलेंगे कि हाँ सर आपने समझाया तो था, लेकिन मैं पैनिक कर गया तो मैंने वही काम कर दिया। तो उसका रीजन ये होता है कि वो लोग इस चीज को डेली विजुअलाइज नहीं कर रहे हैं, डेली सुन नहीं रहे हैं, इससे कनेक्टेड नहीं है, एसोसिएटेड नहीं है, इसकी वजह से वहां पे जाकर के डिटैच हो जाते हैं, वो अपने पुराने पैटर्न पे आ जाते हैं। आपको पैटर्न ब्रेक करना पड़ेगा, नया पैटर्न बनाना पड़ेगा।
Right, thank you.